भारत के Chandrayaan 3 ने इतिहास के पन्नों में 23 अगस्त को स्वर्णिम अक्षरों में लिख दिया है। नमस्कार, Chanakya IAS academy current affair में आप सभी का स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं Chandrayaan 3 के बारे में, जिसने चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक लैंडिंग कर ली है। 140 करोड़ भारतीयों समेत पूरी दुनिया की निगाहें उस क्षण पर टिकी थी जब भारतीय समय अनुसार शाम छह बजकर चार मिनट पर लैंडर विक्रम ने चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग की। इसके साथ ही भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश भी बन गया। हर भारतीय इस ऐतिहासिक पल का साक्षी बना। इसरो ने 23 अगस्त को शाम पाँच बजकर बीस मिनट से इस घटनाक्रम का सीधा प्रसारण भी किया। भारत के अधिकांश स्कूलों, कॉलेजों में भी सीधे प्रसारण की व्यवस्था की गई। लैंडिंग के समय वैज्ञानिकों का सबसे अधिक ध्यान चंद्रमा की सतह के ऊपर अंतरिक्ष यान की गति को कम करने पर रहा, क्योंकि यदि हम उस गति को नियंत्रित नहीं करते तो क्रैश लैंडिंग की आशंका थी। अब तक अमेरिका, तत्कालीन सोवियत संघ और चीन ने भी चंद्रमा की सतह पर अपने लैंडर उतारे हैं। भारत भी इन देशों की सूची में शामिल हो गया है। इस मिशन के पीछे टीम का एक मुख्य हिस्सा रितु करिधल श्रीवास्तव हैं, जिन्हें रॉकेट वुमेन ऑफ India के नाम से जाना जाता है। ये Chandrayaan 3 की मिशन निदेशक हैं। तो चलिए बात करते हैं Chandrayaan 3 की पूरी यात्रा पे। सबसे पहले देखते हैं इसके प्रक्षेपण के बारे में। 14 जुलाई को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से L V M three M four rocket Chandrayaan 3 को लेकर रवाना हुआ था। इसके बाद इसरो ने पृथ्वी से दूर कई बार Chandrayaan 3 की कक्षाएं बदली थी। 1 अगस्त को स्लिंग शॉट के बाद पृथ्वी की कक्षा छोड़कर यान चंद्रमा की कक्षा की ओर बढ़ा था। 5 अगस्त को इसने चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश किया। इसके बाद 6, 9, 14 एवं 16 अगस्त को कक्षाओं में बदलाव कर यह चंद्रमा के करीब पहुंचा। 17 अगस्त को Chandrayaan 3 के प्रोपल्शन मॉड्यूल एवं लैंडर मॉड्यूल अलग-अलग हो गए और लैंडर मॉड्यूल चंद्रमा की सतह की ओर बढ़ा। 18 और 19 अगस्त को दो बार डीबूस्टिंग यानी धीमा करने की प्रक्रिया के बाद लैंडर विक्रम और रोवर Pragyan से युक्त लैंडर मॉड्यूल चंद्रमा की सबसे करीबी कक्षा में पहुंचा। अगर इस लैंडिंग के चरणों की बात करें तो मुख्यतः इसके 4 चरण हैं। सभी मापदंडों की जांच करने और लैंडिंग का निर्णय लेने के बाद इसरो बेंगलुरु के निकट बयालालू में अपने इंडियन डीप स्पेस नेटवर्क से लैंडिंग से कुछ घंटे पहले सभी आवश्यक कमांड लैंडिंग मॉड्यूल पर अपलोड कर चुके थे। सॉफ्ट लैंडिंग की प्रक्रिया 19 मिनट में पूरी हुई। इनमें से 17 मिनट बेहद अहम थे। इनमें कुछ चुनौतियां भी थी, जैसे इस दौरान लैंडर के इंजन को सही समय और उचित ऊंचाई पर चालू करना था, सही मात्रा में ईंधन का उपयोग करना और नीचे उतरने से पहले यह पता लगाना कि किसी प्रकार की बाधा, पहाड़ी या खड्डा आदि ना हो।
जिन चार प्रक्रियाओं की हम बात कर रहे हैं या चरणों की हम बात कर रहे हैं, उनमें पहला है रफ ब्रेकिंग चरण। इस समय चंद्रमा की 25 किलोमीटर इंटू 134 किलोमीटर कक्षा में मौजूद चंद्रमा थ्री का वेग करीब 1680 मीटर प्रति सेकंड था। लैंडर ने 25 किलोमीटर की ऊंचाई से चंद्रमा की सतह पर उतरना शुरू किया। विक्रम लैंडर में लगे चार इंजनों को फायर कर वेग को कम किया गया। अल्टीट्यूड होल्ड चरण, इसमें लगभग 10 सेकंड तक एल्टीट्यूड होल्ड चरण की प्रक्रिया पूरी की गई। इस समय लैंडर 3.48 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए क्षितिज से ऊर्ध्वाधर स्थिति की ओर झुका। इसकी ऊंचाई 7.42 किलोमीटर से घटाकर 6.8 किलोमीटर और वेग 336 मीटर प्रति सेकंड एवं उनसठ मीटर प्रति सेकंड कर दिया गया। इसके बाद आता है तीसरा चरण। यह पूरी प्रक्रिया 175 सेकंड तक चली। इस चरण में लैंडर पूरी तरह से ऊर्ध्वाधर स्थिति में चला गया। इसकी ऊंचाई 6.8 किलोमीटर से घटाकर आठ सौ बाईस हजार मीटर कर दी गई और गति लगभग शून्य मीटर प्रति सेकंड थी। लगभग 6.8 किलोमीटर की ऊंचाई पर पहुंचने पर केवल दो इंजनों का उपयोग किया गया, अन्य दो इंजन बंद कर दिए गए। 150 से 100 मीटर की ऊंचाई पर पहुंचने पर लैंडर अपने सेंसर और कैमरों का उपयोग करके सतह को स्कैन किया ताकि यह जांचा जा सके कि कोई बाधा तो नहीं है, और फिर सॉफ्ट लैंडिंग करने के लिए यह नीचे उतरना शुरू हुआ। अपने चौथे चरण में, जिसे कि टर्मिनल डिसेंट चरण कहते हैं, इसमें जब लैंडर निर्धारित लैंडिंग स्थल से करीब 10 मीटर की ऊंचाई पर था तो इसके सभी इंजन बंद कर दिए गए ताकि यह सीधे अपने पैरों पर नीचे आ सके, और ये अंतिम चरण भी था। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान विक्रम लैंडर पर लगे विशेष सेंसर और ऑन बोर्ड कंप्यूटर लगातार इसकी दिशा को नियंत्रित करते रहे। लैंडर अपने साथ रोवर को लेकर चांद की सतह पर लैंड हुआ। लैंडर में लगे पेलोड से चंद्रमा की सतह का अध्ययन किया जाएगा। इसमें नासा का भी पेलोड लगा हुआ है। रोवर कुछ दूरी तक चलकर चांद की सतह का अध्ययन करेगा। रोवर Pragyan में भेजे गए तीन पेलोड में से पहला चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव की मिट्टी और चंद्रमा का अध्ययन करेगा। दूसरा पेलोड रासायनिक पदार्थों और खनिजों का अध्ययन करेगा और देखेगा कि इसका स्वरूप कब कितना बदलता है ताकि इसका इतिहास जाना जा सके। तीसरा पेलोड देखेगा कि चांद पर जीवन की क्या संभावनाएं हैं और पृथ्वी से कोई समानता है भी या नहीं। यह मिशन एक चंद्र दिवस का होगा। चंद्रमा पर एक दिन को चंद्र दिवस कहते हैं। यह चौदह दिन का होता है। अब हम बात करेंगे रोवर और लैंडर्स के बारे में। रोवर Pragyan को विक्रम के भीतर रखा गया है। यह सफल लैंडिंग के बाद चंद्रमा की सतह पर उतरा है। इसमें दो प्रमुख उपकरण लगे हुए हैं। पहला है अल्फा पार्टिकल एक्साइट स्पेक्ट्रोमीटर और दूसरा है लेजर इन और दूसरा है लेजर इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोपी। इन दोनों का काम चंद्रमा की सतह पर चीज़ों को नापना है, खनिजों एवं अन्य सामग्रियों के बारे में जानकारियां मुहैया कराना है। लैंडर विक्रम में चार प्रमुख उपकरण लगे हुए हैं, जिनमें रेट्रो रिफ्लेक्टर शामिल है जो चंद्रमा से धरती के बीच रेंजिंग को अंजाम देगा। दूसरा है सिस्मोग्राफ, भूगर्भीय प्रक्रियाओं को समझने में ये मदद करेगा। इसके बाद आता है रंभा, जो वातावरण में प्लाज्मा का घनत्व नापेगा। और चौथा उपकरण है चंद्रा सरफेस थर्मोफिजिकल परीक्षण है ये, जो सतह के ऊपरी आवरण रिंगोलिथ की तापीय परिचालकता मापेगा। अब हम बात करेंगे चंद्रयान मिशन की पृष्ठभूमि के बारे में। भारत अब तक तीन चंद्र मिशन लॉन्च कर चुका है। पहला चंद्रयान मिशन 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था। यह मिशन चंद्रमा पर पानी की खोज के लिए जाना जाता था और बाद में कई अन्य खोजें भी इसके द्वारा की गई। दूसरा मिशन चंद्रयान टू जो 22 जुलाई 2019 को लॉन्च हुआ था। लैंडर चंद्रमा की कक्षा में पहुंच गया था, लेकिन बाद में चंद्रमा की सतह से केवल 2.1 किलोमीटर ऊपर ही खो गया था। इसके बाद आता है Chandrayaan 3, जिसके बारे में अभी हमने बात की है और चंद्रमा की सतह पे इसने सफल लैंडिंग की है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.